नमस्कार दोस्तों यूट्यूब Gyan Sajha चैनल में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों दोस्तों 2015 में जो टीईटी हुआ था उसका इन्वायरमेंटल साइंस से जो क्वेश्चन आया था वो कहाँ से आया था मैं आपको इस वीडियो में बतलाऊंगा। देखिए पहला क्वेश्चन है 121 number, the river connected with the wetland of East Kolkata is. इसका आंसर मैं आपको क्लास फाइव का बुक से दिखाऊंगा। ये देखिए दोस्तों, दामोदर पश्चिम से पूर्व की ओर बहती है और यह लेकिन जहाँ दामोदर मिलती है वो वहाँ इस नदी का नाम हुगली है। तो ये आंसर आपको समझ में आ गया, इसका उत्तर होगा आपका दामोदर। अगला चलते हैं 122 number question, which of the following are wild animal. कौन सा जानवर आपका जन, जंगली जानवर है? इसमें से मैं आपको क्लास फाइव का बुक से दिखा देता हूँ। ऐसे तो हमको पता चल गया ही है, आप सभी को भी पता चला गया, पता चल गया होगा कि टाइगर और स्नेक आपका जंगली जंतु है। ये है दोस्तों आपका, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं आप हाथी, बाघ, भालू ये सब भी जंगली प्राणी है। सांप जो है, काग, गोरैया ये सभी जंगली प्राणी हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following trees are mangrove in nature. इनमें से कौन सा मैंग्रोव प्रकृति के जाति के वृक्ष है? तो देखते हैं यहाँ पर, ये देखिए मैंग्रोव पेड़, मैंग्रोव पेड़ है। इसके अलावा हेताल, गोलपात आपका ये मैंग्रोव पेड़ है। इसमें डिटेल्स में मिला नहीं है, किंतु आपका अब हेताल और गोलपात क्या है इसका ट्रांसलेशन आपका बाइन या गरान या गेहुआ जो है वो सी नंबर पॉइंट ही होगा। 124 number question, the first education minister of independence India was Bhimrao Ambedkar, ये तो नहीं होगा। ये देखिए ये क्वेश्चन आपका बुक में हो भी सकता है, लेकिन मैं इसको अपने आप ही हल कर लूँगा क्योंकि आप भी समझ पा रहे हैं कि भीमराव अंबेडकर जी एजुकेशन मिनिस्टर नहीं थे, मौलाना अब्दुल कलाम जी हैं, जवाहरलाल नेहरू प्रधान, प्रथम प्रधानमंत्री थे, मोहन दास करमचंद गांधी जी भी नहीं थे। अगला question, DOT is applied for treatment of which of the following disease. ये भी क्लास फाइव का किताब से है। ये देखिए आपका, यह साल भर अस्पताल डॉट चिकित्सा करवानी पड़ती है। और क्वेश्चन क्या था मेरा कि कौन सा रोग के लिए डॉट का इस्तेमाल करते हैं, तो ठीक इसके ऊपर में ही इसका आंसर है आपका। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है यक्षमा के रोग रोगाणु भी रहते हैं। यक्षमा मतलब आपका होता है ट्यूबरक्लोसिस, यही उत्तर आपका मिल जा रहा है यहाँ से। इसके अलावा ये पूरा पॉइंट ही अच्छा है, इसको पढ़ने के लायक है नीचे तक। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
यहाँ पर आपका क्वेश्चन है 126 number, which of the following parts are connected with the digestive systems of human body. तो इसमें से कौन सा कनेक्टेड है ह्यूमन बॉडी के डाइजेस्टिव सिस्टम में, देखते हैं बुक से। ये है दोस्तों आपका चौथा क्लास का ईवीएस का किताब। इसमें आप देख पा रहे हैं ये चित्र में ही पाचन तंत्र दिया गया है और इसके बाद यहाँ पर आपका छोटी आंत दिया गया, ये सब दिया हुआ है। ऑप्शन में था क्या, लंग्स, ट्रे, लंग्स था और ट्रेकिया था, heart, artery, stomach, intestine, kidney, urinary bladder. तो इसमें से कौन सा होगा? स्टोमच माने आपका होता है, स्टोमेच मतलब आपका हो गया आप, आपका पेट को ही कह सकते हैं, और इंटेस्टाइन मतलब आपका आंत होता है, छोटी आंत। तो आपको पता चल रहा है कि आपका सी नंबर जो ऑप्शन है वो सही है। एक सौ सत्ताईस number question, match the column I with column of two. तो इसमें से कौन सा सही है? पुरुलिया, सांतरागाछी झील, हावड़ा साहेब, आ, स, आपका क्या है ये साहेबंद, और सी का आपका कुछ बिहार, रसिक भील। तो यहाँ पर आपका देखिए हावड़ा में सांतरागाछी झील पड़ता है, तो हम आप तो समझ ही जाएँगे कि सांतरागाछी जो है टू का जो ए ऑप्शन सही है, और ये सांतरागाछी की झील का माने आपका सी नंबर ऑप्शन इसका होगा। ऐसे भी क्लास फोर का किताब में दिया गया है, लेकिन आपको इसमें समझ कर करना है, किताब में पूरा अच्छी तरह से मैच करने नहीं दिया गया है। अगला देखते हैं एक सौ अट्ठाईस नंबर में, which of the following statements is correct. ये इसमें से कौन सा सही है? तो इसमें से बोला जा रहा है कि tibia and fibula extended from hip to knee. ये आपका क्वेश्चन है क्लास फाइव के किताब से। ये देखिए आपका पेज नंबर इलेवन है, इसमें आपका क्वेश्चन है आ, ये जो दिया गया है यहाँ पर, यहाँ पर आपका कमर से घुटना ये हो गया फीमार, और कंधे से केहनी तक हो गया ह्यूमरस, ह्यूमेरस। तो ये आपका ऑप्शन नंबर जो हो जाएगा सही बी का हो जाएगा। अब दोस्तों मैं line, line by line question को हेल्प नहीं करूँगा, मैं आपको इसमें से दिखला देता हूँ कि क्लास फोर का बुक से भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछा गया था। तो जो कि आपका 132 नंबर जो है आपका, मैं दिखला देता हूँ। ये जो 132 number question, which one of the following would be formed if water vapour accumulations on the surface of dual particles. तो इसमें से जो पूछा गया है कि कि धूल के कारण, धूल के कारण जो जलीय वाष्प में कौन सी चीज़ इसमें रहता है तो ये आपका आंसर क्लास फोर का किताब से दिया गया है। ये जो यहाँ पर देखा वाष्प होकर पानी बूंदे तैयार करती है और उसके बाद, फिर उसके बाद गिलास के बाहर बूंदे भी वापस तैयार हो जाती हैं। यहाँ पर धुआँ लिखा हुआ है। ये स, इसी चैप्टर में आपको मेघ लिखा रहेगा जिसमें दिखाई दे देगा कि इसका आंसर आपका उत्तर क्या होगा, मेघ होगा। तो और मैं दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पर देखो, देखिए दोस्तों which of the following animal is found in the forest of Darjeeling ये जो क्वेश्चन है ये क्लास फोर का बुक से दिया गया है। चलिए मैं आपको क्लास फोर का बुक में ले जाता हूँ। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, अरे यह तो रेड पांडा है, मामा के दार्जिलिंग गया था तो देखा था। तो उसका उत्तर क्या हो जाएगा, दार्जिलिंग में रेड पांडा दिखाई देता है। तो इस तरह करके आप सब समझ पा रहे हैं दोस्तों कि ये ज़्यादातर पर ज़्यादातर पर मैं क्या कहूँ कि इसमें सभी जितने सारे ईवीएस के क्वेश्चंस हैं, ईवीएस के जितने सारे भी क्वेश्चन हैं, सभी आपके क्लास फोर और फाइव की किताब से मिल जा रहे हैं। तो इस बार का मोस्ट जो सजेशन बुक कहेंगे वो आपका क्लास फोर फाइव का बुक है, उसको अच्छी तरह से फॉलो कीजिए, क्योंकि इसके पहले भी मैंने आप फोर का किताब को अच्छी तरह से पॉइंट आउट करके पढ़ाया था। फाइव का मैं आप लोगों को सजेशन दे रहा हूँ कि आप लोग फाइव का फोर का किताब अच्छी तरह से पढ़िए और उससे आपको अच्छा आंसर आपका WBTET में मिल जाएगा। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। ज़रूर से ज़रूर अगर पसंद आया है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। और मैं आपको इस किताब का जो वेस्ट बंगाल बोर्ड का पीडीएफ मोड में किताब है उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उससे भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।